हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। आज हम देखेंगे कि मटर को हाइड्रोपोनिक सिस्टम में कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, मटर को उस बीज से बहुत ही आसानी से लगाया जाता है और मैं इस बीज को चार अलग-अलग प्रकार की हाइड्रोपोनिक सिस्टम में लगाने जा रहा हूँ। मैं इन मटर के बीजों को नेट कप में डी.ऍफ़.टी. सिस्टम के लिए या डीप वाटर कल्चर या क्रेटकी मेथड के लिए लगाऊंगा, जहां मैं मीडिया का यूज़ करूंगा कोको-पीट का। मैं उसको कोको-पीट की ट्रे में भी लगाऊंगा और मैं उसको डच बकेट में भी लगाऊंगा। सो मैं इसको किस तरह लगा रहा हूँ ये जानकारी पूरी पाने के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, कहीं जाइएगा नहीं। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, ये मेरे पास कुछ मटर के बीज है। ये मटर की जालौन वैरायटी है जो उसके एरिया में बहुत ही अच्छी और फेमस वैरायटी है। मटर के बीज काफ़ी साइज़ में बड़े होते हैं, तो हम इसको सीधे लगा सकते हैं। तो आइए पहले देखते हैं हम डी.ऍफ़.टी. या डीप वाटर कल्चर के लिए इसको नेट कप में कैसे लगाते हैं। तो इसके लिए हमने इसको कोको-पीट को छान के भर लिया है, तो हमको इसको लेवल टू लेवल भर देना है। फिर एक एक बीज को रख के बीज की जो मोटाई है उससे चार गुना उसको अंदर डालना है, इस तरह। यह हमारी बुआई ख़त्म हो गई। इसके बाद हम इसको ये पानी से भरी ट्रे में रख देते हैं ताकि उसको पानी मिल जाए और उसकी जर्मिनेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाए। जब हम सारे बीज इसमें लगा देंगे उसके बाद हम इसको या तो डी.ऍफ़.टी. कल्चर में या डीप वाटर कल्चर बकेट में ट्रांसप्लांट कर देंगे। आप इसको छोटी साइज़ के क्ले बॉल्स में भी लग सकते हैं, पर उसमें लगाने के लिए आपको इसको प्री जर्मिनेट कराना पड़ेगा, क्योंकि क्ले बॉल्स में आपकी जर्मिनेशन अच्छी नहीं आती है। उसके मुकाबले कोको-पीट में ये आसानी से जर्मिनेट हो जाता है। आइए आप आगे देखते हैं इसको कोको-पीट की ट्रे में कैसे लगाते हैं। पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर करिए। मेरी दी हुई जानकारी उपयोगी लगे तो उसे शेयर ज़रूर करें और आपकी राय और सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखें। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब आगे हम इसको इन कोको-पीट ट्रे में लगाने जा रहे हैं।
इन ट्रेयों में मैंने ऑलरेडी कुछ फ्लावरिंग सीड्स लगाए हुए हैं और मैं इस मटर को इसमें मिक्सिंग में लगाऊंगा। प्रोसीजर सेम रहेगा, हमें बीज एक एक करके लेना है, उसको पोजीशन में रखेंगे और उसको उतनी ही ऊंचाई जो उसकी गोलाई है उससे चार गुना ऊंचाई पर उसको धकेल कर ढक देंगे। इस तरह इसकी बुआई हम ट्रे में ख़त्म करेंगे। तो इस तरह हम ये बुआई ख़त्म करेंगे। अब हम इस मटर के बीज को इन डच बकेटों में लगाने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं हमने इनको पहले से गीला करके रखा है ताकि उसकी नमी बनी रहे और उसकी जर्मिनेशन अच्छी आए। अल्टरनेटिवली आप इसको प्री जर्मिनेट करा के भी इसमें लगा सकते हैं या इसको प्रो ट्रे में ग्रो करके भी इसमें शिफ्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम बीज सीधे लगा रहे हैं। इसको खाली एक ही ध्यान रखना पड़ेगा, इन बीजों को कोको-पीट के मुकाबले ज़्यादा ऊंचाई पर रखना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, एक इसमें करीब आठ गुना ऊंचाई पर इसको लगा रहे हैं इस तरह से। हमारी बुआई ख़त्म हो गई। ये हमारा पानी चालू रहेगा, इसको जर्मिनेट होके ये चालू हो जाएगा। हम एक डोल में चार सीड लगाएंगे। अब हम हमारी जो डी.ऍफ़.टी. सिस्टम में जो लगाने वाले थे पौधे, उसके लिए हमने डी.ऍफ़.टी. को चालू रखा है। हमारे ये नेट कप जो पूरी तरह भीग चुके हैं, इसको अभी हम बारी बारी करके इसमें रख देंगे। इसमें भी हमने पानी इसकी बॉटम तक टच करे उतना रखा है, तो इसको मॉइस्चर नीचे से मिलता रहेगा और इसकी ग्रोथ चालू होगी। इसकी आगे की अपडेट, इसके लिए न्यूट्रिशन क्या चाहिए, इसकी और क्या केयर करनी है, उसकी सारी डिटेल में आने वाले समय में एक अलग से वीडियो बना के आपसे शेयर करूंगा। अभी के लिए इतना, थैंक यू.